देखिए पहली बात तो है कि वो matter subjudious है जो प्रिविलेश कमेटी होती है उसके उपर जो भी individuals हैं वो करमचारियों के खिलाफ लिए करमचारी करते था करते नेता है और वो individuals है अगर जो कुछ उनने बात कहनी है वो प्रिविलेश कमेटी के सामने कहें और इसमें मैं ज्यादा कुछ कमेंट्स नहीं करूँगा क्योंकि वो matter जो है कमेटी के विचारत है क्यों नहीं करते प्रधानमंत्री जी ने करानी है नड़ा जी रास्टे देख्स बिलासपुर से है अपने आप तो बीजेपी वाले कुछ करा नहीं पाए इतने सालों से जील जो है वो बनी वी है और उसका कोई जो tourism potential था उसको हमा harness नहीं कर पाए हैं तो अभी कदम उठाए हैं तो वो बहुत स्राहनिया है और बहुत जल्दी जो है आदरी मुक्षामत्री जी उसका विधिवतु दुखाटन कर रहे हैं और लोगों में उसका बहुत बड़ा उसको लेकर जो है उत्सा है बड़ा कर्शन का एक के अंदर बना है और एक साइड से एक किसम के ये wayside tourism है तूरिजम है क्योंकि जो टूरिस्ट कुलू मनाली ले लदाक जाता है उसके लिए उस रोड के साथ में जो है हमने ये facility क्रेट कर रहे हैं और ओहर में उसके साथ ही ओहर एक स्थान है वहां पर ह एक हेलिपोर्ट भी बन रहा है, तो वाटर स्पोर्ट्स रेक्टिड अक्टिविटीज भी करें हैं, एरो स्पोर्ट्स रेक्टिड अक्टिविटीज भी वहाँ पे स्टार्ट की हैं, पैराग्लाइडिंग भी स्टार्ट की है, और जो वेसाइड हम होटल और अच्छा इंट टेनल का एंट्रेंस है वहां तक तीखे मोड़ा उस स्टेच में तो लिमिटर जायज लगती है लेकिन मंडी भ्राडी से सुंदनगर की तरफ जब हम आते हैं तो उसमें क्योंकि रोड अच्छा है वहां पे वो लिमिटर सेम लिमिट नहीं रहनी चाहिए उसको चेंज करने की जरूत है तो मैं समझता हूं कि इसमें नचाई के अधिकारियों को पन्रविचार करना चाहिए क्योंकि रोड कंडिशन के साब से हमें जो है वो स्पीड लिमिट सेच करने की जो है कंडिशन रहती है तो जहां रोड अच्छा है वहां पे वो लिमिट को बढ़ाएं और जह ठीक है जहां वे ओ लिमिट फिक्स किया हो ठीक है